आजके इस वीडियो में आप देखेंगे कि A.B.B.M इसके बाद इसमें हेंडल को अंदर इंसर्ट कर इसको एंटिक्लाइकवाइट डारेस्टन घुमाते हैं तो नहीं हमारा breaker आउट हो जाता है ठीक है जब यह पुरी तरब से धीले हो ब्रेकर को ही पकड़के आप बहाँ निकाल सकते हैं देखिए ब्रेकर बाहर आ गया अब इसको खीच के आप बहाँ निकाले और इसमें जो भी काम करना है वो मेंडेनेस का काम कर सकते हैं रेकिंग इंक करने के लिए वापस शर्टर को प्रेस करना पड़ता है और प्रेस करके उसको क्लॉक्वाइड डाइच्टिन गुआते हैं और तब तक गुआते हैं जबकर इंडिकेशन में हमको कनेक्टेट का जो चिन है वो दिखाई ने दे हाना तो इस प्रकार से ब्रेकर को रेकिंग इन रेकिंग